नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लोन के बारे में। जस्ट सिंगल क्लिक करके किस प्रकार हम लोन ले सकते हैं। यहां पे जस्ट वन एप्लीकेशन के अंदर आपको मिल जाएगा personal loan, business loan, gold loan, loan for doctors, used car loan, यहाँ पे rental deposit loan, medical equipment loan, इसके बाद home loan, loan against securities, इसके बाद लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी और भी काफ़ी सारे लोन आपको मिल जाएगा जस्ट सिंगल ऐप के अंदर। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखेंगे कैसे हम लोन ले सकते हैं जस्ट सिंगल क्लिक करके वन एप्लीकेशन के अंदर। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा, अगर चैनल पर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए और वीडियो अगर थोड़ा बहुत अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपके फ़ोन से घर बैठे लोन लेने के लिए सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पर आप सर्च करेंगे बाजाज फिनसर्व, ठीक है, BAJAJ, इसके बाद बाजाज फिनसर्व, और सर्च करने के बाद इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ लोन्स का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे लोन्स के ऊपर और जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं personal loan, business loan, gold loan, home renovation loan, यहाँ पे लोन अगेंस्ट फिक्स्ड डिपॉजिट, यहाँ पे लोन अगेंस्ट सिक्योरिटीज, काफ़ी सारे यहाँ पे मिल जाएगा। आपके अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड में आपको मिल जाएगा अप्लाई नाउ का ऑप्शन। मान लीजिए आपको लेना है पर्सनल लोन, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे पर्सनल लोन के ऊपर क्लिक, अप्लाई नाउ के ऊपर, और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल लोन यहाँ पे दिखा रहा है चूज बिटवीन 1 लाख टू 25 लाख, ठीक है, 1 लाख से लेके 25 लाख तक यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका जो भी अमाउंट चाहिए यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ 2 लाख का, ठीक है, और 2 लाख सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स में आप देख सकते हैं फुल नेम, आपका पूरा नाम डालना है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका पैन नंबर, इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है, आपका एरिया पिन कोड डालना है, आपका सिटी डालना है। इसके बाद आप देख सकते हैं प्रोफेशनल डिटेल्स, यहाँ पे प्रोफेशनल डिटेल्स में दो ऑप्शन आपको मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट टाइप में सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो सैलरीड सिलेक्ट करेंगे, अगर आपका बिजनेस है तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे की तरफ जाना है और नीचे की तरफ आपको मिलेगा मंथली टेक होम इनकम, आपको मंथली कितना मिलता है अगर सैलरीड पर्सन है तो आप। इसके बाद टोटल मंथली ईएमआई, अगर आपका कोई एग्जिस्टिंग ईएमआई चल रहा है तो यहाँ पे आपको डाल देना है ईएमआई का अमाउंट। इसके बाद कंपनी नेम डाल देना है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट करने के बाद ऑक्यूपेशन डालना है और यहाँ पे एनुअल इनकम, आपका ईयरली इनकम कितना है, मतलब साल में इनकम कितना है डाल देना है। और डालने के बाद आपको यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आप पूरा रीड कर सकते हैं क्लिक करके, और टर्म्स एंड कंडीशन पूरा रीड करने के बाद नीचे की तरफ आपको कर देना है अप्लाई now.
और जैसे ही अप्लाई नाउ कर देंगे, बाजाज फिनसर्व के पास आपका जो लोन का डॉक्यूमेंट्स डिटेल से चला जाएगा और बाजाज लोन डिपार्टमेंट की तरफ से आपके पास एक कॉल आएगा और वेरिफिकेशन किया जाएगा। अगर आपका सब कुछ सही रहेगा, सिबिल स्कोर ठीक रहेगा तो आपको लोन मिल जाएगा। विद इन 24 से 48 आवर्स आपके बैंक अकाउंट में बैलेंस ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अगर इस ऐप के थ्रू लोन रिलेटेड कुछ भी इशू आप फेस करते हैं तो वीडियो के नीचे कॉमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। दोस्तों आपको दिखा दिया बजाज फिनसर्व ऐप के थ्रू कैसे आप लोन ले सकते हैं घर बैठे। इस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।